हेलो बच्चों, कैसे हो आप लोग? आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Hindi Byakaran, आपके पाठ्यपुस्तक Hindi Byakaran से आज हम लोग क्या पढ़ने जा रहे हैं? भाषा। तो बच्चों, भाषा जो है उसे लैंग्वेज कहते हैं इंग्लिश में। अगर बच्चों भाषा नहीं होती तो क्या होता? भाषा नहीं होती तो शायद हम लोग आज एक दूसरे से बात ही नहीं कर पाते। तो भाषा वही माध्यम है जिससे हम लोग एक दूसरे से बात कर सके, जिससे हम लोग एक दूसरे को समझ सके, अपने मन की बात औरों को समझाना, औरों के मन की बात समझना, उसी को भाषा कहते हैं।
चलिए आगे पढ़ते हैं किताब में क्या लिखा है। जब हमें किसी से कुछ कहना होता है तो हम बोलकर कहते हैं, अर्थात अपने विचारों तथा भावों को दूसरों तक पहुंचाने का माध्यम ही भाषा कहलाती है। जी हाँ, बिल्कुल, भाषा वो माध्यम है जिसके द्वारा हम अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं, अर्थात अपने विचार दूसरों को बताना और दूसरों के विचार को समझना। जैसे कि आप लोग अगर भूख लग गई है तो आपको अपनी मम्मी को बोलनी है कि मम्मी मुझे भूख लग रही है, कैसे बोलोगे? आप बोलोगे भाषा के माध्यम से ही आप अपने मम्मी को बोलोगे कि मम्मी मुझे भूख लग रही है। तब मम्मी आपकी क्या करेगी, आपको खाने के लिए ला देगी, वरना मम्मी को कैसे पता चलेगा कि आपको भूख लगी है, है क्या नहीं? तो इसी चीज़ को हम लोग भाषा कहते हैं। अब क्लियर हो गया। आगे लिखा है, इसी के द्वारा हम अपनी बात दूसरों तक पहुंचाते हैं तथा दूसरों की बात समझते हैं। जैसे कि मैं अभी आप लोगों को भाषा किसे कहते हैं, मैं वो आपको पढ़ा रही हूँ, आप उसे सुन रहे हो, मैं बोल रही हूँ, आप सुन रहे हो, मैं अपने विचारों को प्रकट कर रही हूँ, क्या क्या है ये, कैसा है, भाषा क्या है, तो आप उसको सुन रहे हो, तो इसी को हम भाषा कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पे आपके किताब में एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे कक्षा में अध्यापक ने छात्रों से पूछा, क्या आप सबने गृह कार्य किया है? जो आप लोगों के सर में अक्सर क्लास में पूछते हैं कि आप लोगों ने होमवर्क किया है क्या नहीं, और आप लोग उसके जवाब भी देते हो, तो इसमें वही बताया गया है। तो हम इसको भी भाषा कहते हैं, क्योंकि आप लोग सुन रहे हो, गृह कार्य क्या नहीं, नहीं किया, सर ने पूछा और आप लोग ने उसका जवाब दिया, तो ये भी एक भाषा के माध्यम से ही किया गया है। जैसे कि आप लोगों के दूसरे चित्र में दिखाया गया है कि दो लड़के फ़ोन में बात कर रहे हैं। चलिए देखते हैं दो लड़के फ़ोन में क्या बात कर रहे हैं। अंकित अपने मित्र को फ़ोन पर जन्मदिन की बधाई दे रहा है। उसने कहा, जन्मदिन की तुम्हें हार्दिक शुभकामनाएं। जैसे कि आपकी दोस्त भी आपको फ़ोन पर जन्मदिन की शुभकामनाएं देती है, जैसे कि हैप्पी बर्थडे कहते हैं, तो आप उसको जवाब में क्या कहते हो, फ़ोन पे thank you कहते हो, धन्यवाद कहते हो, है क्या नहीं?
प्यारे बच्चों, आपने देखा कि दोनों स्थितियों में, यानी कि दोनों चित्रों में अलग अलग तरीके से बात हो रही है। उन लोगों के बीच में बात हो रही है, पर अलग अलग तरीके से बात कर रहे हैं। कक्षा में अध्यापक और छात्रों के बीच सवाल जवाब हो रहे हैं। आप देख रहे हो चित्र पे। अंकित फ़ोन पर अपने मित्र से बात कर रहा है, मित्र सुनकर जवाब दे रहा है। तो हम क्या कहेंगे इसी को? यही भाषा है।
दूसरा पन्ना, भाषा के प्रकार। भाषा के प्रकार इसमें दिया गया लिखना, बोलना, पूछना, समझना, सोचना, सुनना, बताना, पढ़ना, वर्णन करना। आप इस चित्र में देख रहे होंगे एक लड़का और एक लड़की बात कर रहे हैं। करते क्या बात कर रहे हैं? लड़का बोल रहा है, दीदी मैंने गृह कार्य कर लिया है, अब मैं खेलने जाऊँ? जैसे कि आप लोग अपने मम्मी पापा को बोलते हो कि मम्मा मैंने होमवर्क कर लिया है, तो आप मैं टीवी देखूँ, अब मैं खेलने जाऊँ। तो इसी टाइप से इसी में इसमें भी दीदी को इस लड़के ने पूछा और दीदी ने क्या जवाब दिया, ठीक है जाओ पर जल्दी आ जाना, जैसे आपके मम्मी पापा बोलते हैं ठीक है खेलो, ठीक है टीवी देखो। तो इसमें मनु बोलकर अपनी दीदी से कुछ पूछ रहा है और दीदी सुनकर उसकी बात समझ रही है। अर्थात हम मुख से जो कुछ बोलते हैं तथा कानों से जो कुछ सुनते हैं उसे भाषा का मौखिक रूप कहते हैं। जैसे कि मैं आप सबको बता रही हूँ अभी बोलकर, आप लोग सुन रहे हो, उसे क्या कहेंगे? मौखिक, यानी कि मौखिक भाषा। मुख से बोलना और कानों से सुनना, उसे हम मौखिक रूप कहते हैं, मौखिक भाषा कहते हैं।
एक भाषा के प्रकार है, इंग्लिश में आप टाइप कह सकते हो। आप दूसरे चित्र पर देख सकते हैं, अध्यापक श्याम पत्र पर हिंदी के प्रश्न उत्तर लिख रहे हैं और बच्चे पढ़ कर समझ रहे हैं। जैसे कि आ, कोई गूंगा लड़का जो उसको बोलना नहीं आता और वो उसकी जो साइन लैंग्वेज है वो आपको समझ में नहीं आ रहा है कि वो कैसे हाथ हिला रहा है, पर उसको आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो वो अपने विचार को कैसे प्रकट करेंगे? वो आपको विचार को शायद लिख के आपको दे दे एक पेपर पे, तो आप उसको पढ़ के उसके मन के बात वो क्या पूछना चाहते हो वो लड़का, आप उसको समझ सकते हो, है है ना। तो इसी तरह आपके जब कक्षा में अध्यापक जब आपको ब्लैक बोर्ड में लिख देते हैं क्वेश्चन आंसर या कुछ भी हो, तो आप उसको पहले क्या करते हो, समझते हो। समझने के बाद आप लिखते हो कि उस प्रश्न का उत्तर क्या है।
है ना? तो इसी को क्या कहेंगे? जो कुछ हम लिख कर पढ़ते, वो समझते हैं, वो भाषा का लिखित रूप होता है। मतलब उसे भाषा का दूसरा प्रकार भी माना जाता है, लिखित रूप। क्लियर? लोगों ने क्या क्या पढ़ा? आज हम लोगों ने भाषा किसे कहते हैं पढ़ा, भाषा के प्रकार कितने होते हैं वो पढ़ा, मौखिक भाषा क्या है, लिखित भाषा क्या है, ये सारी चीज़ पढ़ लिया ना।
तो बच्चों, भाषा किसे कहते हैं? अपने विचारों तथा भावों को दूसरों तक पहुंचाने का माध्यम ही भाषा कहलाती है।
तो बच्चों, मौखिक रूप किसे कहते हैं? जब हम अपने विचार बोलकर दूसरों के सामने प्रकट करते हैं तथा दूसरे सुनकर हमारी बात समझते हैं तो वो भाषा का मौखिक रूप कहलाता है। अर्थात मुंह से बोलना और कानों से सुनना, उसे हम मौखिक कहेंगे। और लिखित किसे कहते हैं? जो जो कुछ हम लिखकर पढ़ते वो समझते हैं, वो भाषा का लिखित रूप होता है। तो बच्चों, समझ में आया? ठीक है, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।